नब्बे के दशक में एक एक्टर अपनी एक्टिंग के दम पर इतना मशहूर हुआ कि वे तमाम bollywood सितारों को टक्कर देने लगा। वे फिल्मों में बुरा आदमी बनकर भी दर्शकों के चहेते रहे। उन्हें लोग प्यार से बैडमैन कहते हैं, जो आज किसी पहचान के मोहताज नहीं है। उनकी गिनती फिल्मों में सबसे पॉपुलर विलेन के तौर पर की जाती है। गुलशन ग्रोवर ने बहुत कम मूवीज में पॉजिटिव किरदार निभाए हैं। bollywood में बड़े मुकाम तक पहुँचने के लिए अभिनेता को काफी संघर्षों से गुजरना करना पड़ा था। उनका बचपन काफी तकलीफों से भरा रहा था। एक वक्त ऐसा भी आया कि जब उन्हें स्कूल की फीस भरने के लिए सामान बेचना पड़ा था। गुलशन ग्रोवर का जन्म 21 सितंबर 1955 में राजधानी दिल्ली में हुआ था। उन्होंने अपनी शुरुआती पढ़ाई दिल्ली से ही की थी। उन्हें बचपन से ही एक्टिंग का शौक था। अपने सपने को उड़ान देने के लिए वो मुंबई पहुंचे। यहाँ उन्होंने एक्टिंग स्कूल में एडमिशन लिया और एक्टिंग की बारीकियों को सीखा। एक्टिंग स्कूल के दौरान अनिल कपूर उनके दोस्त बने। गुलशन ग्रोवर पर एक किताब बैडमैन भी लिखी गई है। किताब में इस बात का भी जिक्र है कि वो अपनी स्कूल की फीस भरने के लिए घर घर जाकर सामान बेचा करते थे। वो अपने स्कूल के बैग में ड्रेस लेकर जाते थे और घर घर जाकर बर्तन और कपड़े धोने का पाउडर बेचा करते थे। गुलशन ग्रोवर के परिवार वालों ने काफी मुश्किलों का दौर देखा, लेकिन आज उनके पास न तो पैसों की कमी है और न ही आज वे पहचान के मोहताज है। उन्होंने कामयाबी अपनी मेहनत के दम पर हासिल की है। गुलशन ने अपने करियर में अब तक 400 से अधिक फिल्मों में काम किया है, लेकिन गुलशन ग्रोवर bollywood फिल्मों में निगेटिव किरदारों के लिए जाने जाते हैं। बैडमैन ने अपने करियर की शुरुआत थिएटर और स्टेज शो से की थी। साल 1980 में फिल्म हम पांच से bollywood में कदम रखा था। गुलशन ग्रोवर ने bollywood की कई हिट फिल्मों में काम किया है, जिनमें दूध का कर्ज, इज्जत, सौदागर, कुर्बान, राम लखन, इंसाफ कौन करेगा, अवतार, क्रिमिनल, मोहरा, हेरा फेरी, इंटरनेशनल खिलाड़ी, लज्जा, दिल मांगे मोर, जंबो, कर्ज, गंगा देवी, एजेंट विनोद शामिल हैं। फिल्म I am कलाम के लिए उन्हें सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया।